हेलो दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं दो बैलों की कथा। इस कहानी की पूरी समरी मैं आपको बताऊंगा और साथ में ही कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि लगभग हर एक कॉमन एग्जाम्स में आते हैं। और ये चैप्टर जो है वो CLASS 9 की क्षितिज क्षितिज बुक से है। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। तो कहानी स्टार्ट करने से पहले तो हमें लेखक के बारे में भी कुछ जानकारी रखनी चाहिए। तो इस इस कहानी के लेखक प्रेमचंद्र जी हैं, जिन्हें तो आप लोग अच्छी तरीके से जानते होंगे। उनकी एक फ़ेमस रचना है, एक बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर रचना है जिनका नाम है गोदान। तो ये भी Question काफ़ी ज़्यादा आता है। और उनका जन्म, उनके जन्म की बात करें तो उनका जन्म 31 जुलाई को सन 1880 में हुआ था। वाराणसी के निकट एक लम्ही गांव है, वहीं कहीं पर हुआ था। और उन्होंने अब तक, उनकी विशेष बात है कि कई कई एग्ज़ाम्स में ये भी पूछ देता है कि उन्होंने कितनी उन्होंने कितनी कहानियाँ लिखी थी। तो उन्होंने अब तक 350 कहानियाँ लिखी थी और ग्यारह उपन्यास थे उसमें से। तो चलिए आइए दो बैलों की कथा का अब अब हम स्टार्ट करते हैं। तो राइटर के बारे में आप लोग कुछ कॉमन जानकारी रखनी चाहिए, जैसे कि उनका जन्म और उनका मृत्यु। ये दोनों तारीख आपको याद रखनी चाहिए। फिर से बता देता हूँ, उनका जन्म 31 जुलाई सन 1880 में और उनकी मृत्यु अट्ठा, आठ अक्टूबर 1936 को हुआ था। तो चलिए उनकी फेमस राइटिंग कहानी को स्टार्ट करते हैं। तो ये ये जो कहानी है इसका नाम है दो बैलों की कथा। तो इसमें कवि ने बहुत ही सरल, बहुत ही ग्रामीण भाषा में हमें ये समझाया है कि मतलब कि स्वतंत्रता, जब उनका जन्म हुआ था यानी कि उस टाइम में भारत तो स्वतंत्र था ही नहीं, तो आप लोग सभी लोग जानते थे कि उस समय कितने आंदोलन चलते थे। उन्हीं को लेकर बड़े ही अच्छे, बड़े ही अच्छे, बड़े ही सुंदर ढंग से कवि ने, लेखक ने इसे दर्शाया है। तो चलिए आइए इसे पढ़ते हैं और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है। तो इस कहानी के आरंभ में आरंभ में ही प्रेमचंद जी ने ये बताया है कि ये कक्षा नौ की क्षितिज में बताया है कि जो गधे के बारे में इन्होंने शुरू की है कि जो गधा होता है उसे सभी लोग बहुत बेवकूफ़ समझते हैं। मान लीजिए अगर कोई व्यक्ति है, अगर उसे सबसे निचले पद पे अगर कोई भी व्यक्ति दर्शाना चाहता है तो उसे सिंपली गधा कह देता है। मतलब मान लीजिए कोई अगल बगल में है, अब कोई उल्टा सीधा काम कर दिया, फिर मान लीजिए कुछ उल्टा सीधा काम ही कर दिया तो उसे सभी लोग गधा कह देते हैं, मतलब कि सबसे निचला पद कह देते हैं। तो वही उन्होंने कहा है कि अब वो निचला पद गधे को क्यों दिया जाता है, गधा का ही नाम क्यों वहाँ पे लिया जाता है, क्यों? क्योंकि उन्होंने कहा है कि क्या गधा सीधा है या गधा की पराकाष्ठता की वजह से, या गधे में ऐसा क्या है कि सिर्फ गधे को ही कहते हैं। तो लेखक को यहाँ पे लगता है कि लगता है गधे के सीधेपन की वजह से ही गधा को इस प्रकार की दर्जा दी गई है, इस प्रकार का श्रेणी में रखा गया है। और वहीं आगे ही बढ़ते हुए उन्होंने गधे के एक छोटे भाई की भी बात की है, जिसका नाम है बैल। तो बैल, बैलों के बारे में बात की है तो बैलों के बारे में बताया है कि बैल तो मान लीजिए कुछ अगर उसे कोई भी कितना भी मार पीट दे तो बैल तो अपना शस्त्र उठा ही लेता है, आप लोग समझते ही होंगे, सींग चलाने लगता है। लेकिन जो वहीं पे गधा होता है वो कुछ नहीं वार करता, वो वार ही नहीं करता है। उसे चाहे कितना भी मारो पीटो, हमेशा वो एक समान रहता है। तो यही पहले पैराग्राफ में लेखक ने कहने की कोशिश की है। इसके आगे वाले ही पैराग्राफ में प्रेमचंद जी ने कहने की कोशिश की है कि जो झूरी नाम का एक किसान रहता है, उसके पास दो बैल होते हैं। पहले का नाम था हीरा और दूसरे का नाम था मोती। दोनों बड़े ही सुंदर और बलवान बैल थे। दोनों में काफ़ी गहरी दोस्ती थी। इतनी गहरी दोस्ती थी, इतनी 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 गहरी दोस्ती थी कि दोनों मतलब कि मूक भाषा में बात करते थे। अब भाई कहानी है तो इतना तो चलेगा ही, तो कहानी है। दोनों मूक भाषा में बात करते थे तो दोनों एक दूसरे पर विश्वास भी करते थे। अगर मान लीजिए इतनी घनिष्ठ घनिष्ठ वाली मित्रता थी कि अगर मान लीजिए दोनों दोनों में से अगर एक को किसी ने मारा तो दूसरा भी उसे दौड़ा लेता था। आगे आपको सब कुछ पता चलेगा। ये कहानी बहुत इंटरेस्टिंग है। मैं मैं इसलिए वीडियो के स्टार्ट में ही बता दिया था, ये कहानी बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो चलिए आगे। मूक दोनों क्या करते थे, मूक भाषा में बात भी करते थे। तो एक एक दिन क्या हुआ कि झूरी का एक साला था, उसका नाम गया था। गया वाला आपने शायद स्टेटमेंट तो ज़रूर ही सुना होगा, गया गया गया, काफ़ी अच्छा स्टेटमेंट है। उसी नाम का एक उसका साला रहता है झूरी का। तो वो क्या कहता है, वो वो देख वो सोचता है कि उसके जो बैल हैं झूरी के, वो दोनों बहुत बलवान हैं, तो उसे अपने घर ले जाता है। तो उसे अपने घर ले जाता है तो बैल, जो दोनों बैल होते हैं हीरा और मोती, अब उन्हें तो ये पता नहीं था कि ये कहाँ लेके जा रहा है। वो दोनों सोचते हैं कि लगता है उनकी नीलामी तो नहीं हो गई, और वो दोनों अपनी मूक भाषा में समझ एक दूसरे से बात करते हैं कि लगता है उनकी नीलामी हो गई है। तो दोनों फिर सोचते हैं कि हमारे मालिक ने हमें क्यों बेचा, मतलब कि मन ही मन में दोनों अपनी मूक भाषा में अपने मालिक को कोसते थे कि आखिर हमने अपने मालिक का क्या बिगाड़ा था, हम हम उनसे हम उनसे कभी निराश भी तो नहीं हुए, हम हमने उनके काम में कोई कसर भी तो नहीं छोड़ा। मतलब कि ऐसे ही कई सारी बातें कर रहे थे, अपने मालिक को कोस रहे थे। ये सोच रहे थे कि किसी आ, कहीं और बेच दिया है, इसी इसकी इन लोगों की नीलामी हो गई, ये सोच के वो लोग अपने मालिक को कोस रहे थे। तो फिर गया क्या, गया उन लोगों को अपने घर लेके गया। तो गया उन लोगों को अपने घर लेके गया।
तो घर लेके जाने के बाद उन्हें वहाँ पे बाड़े में बाँध दिया। बाड़े में जब जिस जब उसने बाड़े में बांधा और उन्हें चारा पानी दिया तो चारा पानी में सूखा भूसा ही था, कुछ खास नहीं था। तो हीरा ने मना कर दिया उसमें मतलब कि किसी ने उसमें मुँह ही नहीं डाला, किसी ने उसे हाथ मतलब मुँह ही नहीं डाला कि उसे थोड़ा खा लें। तो जब एक नहीं मुँह डालेगा तो दूसरा भी नहीं डालेगा, क्योंकि जैसा कि पहले ही कहानी में प्रेमचंद जी ने बता दिया है। तो एक नहीं मुँह डाला तो दूसरा भी नहीं डाला, तो इस तरह से दोनों में से किसी ने नहीं उसमें मुँह डाला, ना ही खाया। तो क्या करें वो लोग रात में, रस्सी तो थोड़ी कमज़ोर थी, तो रात में उन्होंने रस्सी तोड़कर भाग गए। वो लोग वहाँ से रात में रस्सी तोड़कर भाग गए। रस्सी तोड़कर जब आए तो झूरी बड़ा खुश हुआ। वो का तो झूरी की पत्नी जो थी वो उन उन बैलों को नमक हराम कह के पुकारने लगी, क्योंकि वो वो सोचती थी कि उसके भाई के घर वो लोग काम नहीं किए, क्योंकि झूरी का साला था, तो भाई उसकी पत्नी गुस्सा हो गई। तो जो उसके घर के नौकर थे झूरी के घर के, वो सिर्फ उसकी पत्नी की ही सुनते थे। तो उसने अपने नौकरों से कह दिया, वो पत्नी जो थी झूरी की, वो अपने नौकरों से कह दी कि आज उन बैलों को सिर्फ सूखा भूसा डालना, और वही हुआ भी। और उन्होंने नौकर जो थे वो सिर्फ सूखा भूसा उन बेचारे बैलों को डाल दिए। तो नौकर जो बैल थे वो सूखा भूसा देख कर भी खुशी खुशी खा लिए। तो उसमें बैलों की भी संतुष्टि थी, क्योंकि जब वो लोग गया के घर गए थे तो वहाँ पे उन्हें सब कुछ जैसे पराया लगता था, नए आदमी, नए किस्म का बाड़ा, तो उन लोगों को वो सब पसंद नहीं आया, इसलिए वहाँ पे उन्होंने छोड़ा, वहाँ से रस्सी तोड़ा कर भाग गए। तो मतलब कि पत्नी का ऐसा व्यवहार देख के झूरी सोचा कि क्यों ना बैल को फिर से भेज दिया जाए। तो पत्नी अपने पति को कुछ गुस्सा उस्सा करती है, तो अगले दिन झूरी फिर दोनों बैलों को भेज देता है। तो जब गया आता है अगले दिन फिर से दोनों बैलों को लेके जाता है, तो उस दिन वो उसे बहुत मोटी रस्सी में बाँध देता है और उसके सामने एकदम सूखा भूसा डाल देता है। लेकिन इस बार तो बैलों ने और स्ट्रिक्टली उससे उसके साथ बिहेव किया, मतलब कि और कठिनाई से। अब की बार उसने उन्होंने उस भूसे को देखा तक नहीं, नाद को देखा तक नहीं। तो दोनों पास भूख तो लगी थी पर दोनों ने देखा ही नहीं। फिर शाम होती है, फिर रात होती है, फिर एक छोटी सी बच्ची दरवाज़ा खुलता है तो एक छोटी सी बच्ची आती है, रोटी देख चली जाती है। दोनों को वो बच्ची बहुत ही प्यारी लगती है, तो उन्होंने रोटी खा ली। तो उन्हें लगता है लगता है ये कोई सज्जन है। तो वो लड़की क्या करती है, रोज़ आती है और उन लोग बैलों को रोटी दे के चली जाती है, दोनों बैलों को दो रोटी दे के चली जाती है। तो एक दिन क्या होता है कि दोनों बैल जो होते हैं वो छुड़ाने की कोशिश कर रहे होते हैं। तो वही लड़की जो रहती है वो दिन भर वो बैल सब काम करते थे, रात को आते थे, शाम को आते थे, सूखा भूसा सामने होता था तो उसे देखते भी नहीं थे। पर लड़की जब देती थी रोटी तो उसे खा लेते थे और सूखा भूसा भी उसके साथ खा लेते थे, क्योंकि लड़की इतनी ज़्यादा प्यारी थी, उसे देख के वो दोनों बैल बहुत खुश रहते थे। तो उसके बाद फिर अगले अगले पड़ाव में कहानी के लेखक हमें ये बताते हैं कि फिर उसके बाद एक दिन ऐसा आता है जब वो दोनों बैल वहाँ से छुड़ा कर भागने के प्लान में रहते हैं, भागने की योजना बनाते हैं। तो हीरा जो था वो काफ़ी शांत भाव का था और मोती तो काफ़ी, आप समझ गए ही गए होंगे। तो इसके बाद जो हीरा मोती कहता है एक आध को मतलब कि किसी एक को यहाँ से मार दिया जाए क्या? तो वो हीरा कहता है, नहीं, ये हमारा धर्म नहीं है। वो काफ़ी सज्जन टाइप में था। तो हीरा उसे रोक लेता है तो वो दोनों क्या करते हैं, रस्सी तोड़ा के भागने लगते हैं। तभी दरवाज़ा खुल जाता है, वो दोनों डर जाते हैं। लेकिन वही छोटी सी बच्ची आ जाती है, वो उन लोगों की रस्सी खोल देती है और कहती है कि धीरे से यहाँ से चले जाओ, ये लोग बहुत जाहिल हैं, ये लोग तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। तो वो लोग क्या करते हैं, रात में ही भाग जाते हैं। उन्हें बहुत खुशी होती है, काफ़ी मस्ती करते हैं और वहीं पे एक मटर का खेत होता है तो मटर के खेत में ही खाते पीते हैं, फिर वहीं पे खा के फिर इस साइड चले जाते हैं, फिर घूमते टहलते हैं, तब तक सुबह हो जाती है। फिर उस दिन उन्हें एक साँड़ दिखता है तो साँड़ से दोनों मिलकर काफ़ी बहादुरी से साँड़ का दोनों सामना करते हैं और उसे भी डरा के भगा देते हैं। इसके बाद कहानी अपने अगले अगले पड़ाव में जाती है। उस पड़ाव में लेखक बहुत ही सहनशीलता से वर्णन करता है इस पड़ाव का। उस पड़ाव में लेखक कहता है कि जय उसी दिन उन लोगों के सामने वहाँ पे सिर्फ मटर की खेती होती थी तो एक और मटर खेत आता है। तो उस मटर खेत को देख के इन लोग इन लोगों की भूख तो और बढ़ जाती है। ये लोग जैसे ही खाते हैं तो उस मटर के खेत को आज सींचा गया सींचा गया था मतलब कि इरिगेट मतलब पानी दिया गया था उस दिन। तो उन्होंने उन, उसी पानी में उनका पैर धंस गया। धंसने के बाद तब तक उसका मालिक भी आ गया। अब इन लोगों को भागने में काफ़ी कठिनाई होने लगी। तो मालिक उन लोगों को पकड़ के लेकर गया, बंद कर दिया। तो वो देखा कि ऐसी जगह उन्हें बंद किया जहाँ पे उसके साथ कई जानवर जैसे घोड़े, बकरी और गधे काफ़ी सारे जानवर थे। तो उस, वहाँ पे उन्हें तो खाना सूखा भूसा क्या कुछ मिलता ही नहीं था, सिर्फ दिन भर में पानी ही मिलता था। तो उसके बाद उन्होंने उस दीवार को तोड़ने का निश्चय किया। तो हीरा के पास तो हीरा कहा कि मैं तो इसे तोड़ने के लिए समर्थ नहीं हूँ। तो मोती कहा, रुको, मैं ऐसा करता हूँ। तो मोती क्या किया, उस दीवार को तोड़ दिया और खींच खींच के अपनी रस्सी तोड़ने की कोशिश किया तो नहीं टूटी। तो जो हीरा था वो उसकी मदद किया, अपने दांतों से चबा चबा कर रस्सी को तोड़ दिया। तो उसके बाद फिर दीवार जब गिर गई तो सारे जितने भी जानवर थे सब बेबस ही पड़े थे, दुर्बल थे। तो सारे जानवर वहाँ से निकल कर भाग जाते हैं। उसके बाद जैसे ही सारे जानवर वहाँ से निकल भाग जाते हैं, सिर्फ दो गधे बचे रहते हैं। वो लोग कहते हैं हम लोग यहाँ से नहीं जाएँगे। तो शुरू में ही स्टार्ट में ही मतलब कि वर्णन किया था गधे का, वही आ गया यहाँ पे, तो कोई बात नहीं। तो वो गधे सब भी वहाँ से भाग जाते हैं।
तो गधे सबको वो लोग ज़बरदस्ती मतलब कि सींग लड़ा लड़ा के भगा देते हैं। बचते हैं उसके बाद हीरा तो हीरे, हीरा की रस्सी जब छुड़ाता है मोती तो छूटती ही नहीं उसकी रस्सी तो और मोटी साइज़ से रहती है। तो उसके बाद जब उसकी रस्सी और मोटी रहती है तो मोती कहता है कि अब क्या करें? तो हीरा कहता है, मोती भाई तुम चले जाओ क्योंकि बहुत मार पड़ेगी कल सुबह को, वो लोग जान जाएँगे कि ये शरारत तुम्हारी है। मोती कहता है, नहीं दोस्त, आज तक मैं तुम्हारे साथ ऐसे ही रहा, सिर्फ इसी इसी वक्त के लिए कि एक वक्त ऐसा है जिस दिन मैं तुम्हें छोड़ के चला जाऊँ। देखिए ये होती है मित्रता। तो वो बैल उसे छोड़ के नहीं जाता है, दोनों सुबह को रहते हैं। उसके बाद प्रेमचंद जी कहते हैं कि ऐसी पिटाई होती है उन लोगों की कि उसे वो अपने लिख नहीं सकते हैं इस कहानी में। तो उसके बाद फिर दोनों लोगों को एक दिन खिलाया पिलाया जाता है। तो उसके बाद से खिलाया पिलाया जाने लगा दो तीन दिन बाद। तो लोग सोचे लगता है मालिक अच्छा हो गया, लेकिन अगले फिर चौथे दिन उनकी नीलामी होने लगी। तो एक दढ़ियल आदमी जो आया वो उन्हें खरीद के लेके जा रहा था। फिर रास्ते में जाते जाते उसे वो रास्ता कुछ परिचित लगा उन दोनों को। तो उन दोनों के अंदर जान आ गई। जैसे ही देखा ये रास्ता परिचित है, वही कुआँ वहीं चरने आते थे वो लोग, तो उन लोगों के अंदर जान आ गई। वो दौड़ते दौड़ते फिर उनका थान उन्हें दिख गया। थान मतलब कि ऐसी जगह जहाँ उन्हें रखा जाता है, बाड़ा कह सकते हैं आप। तो वहाँ पे वो लोग गए। फिर उसके बाद जाते जाते फिर वहाँ पर अपने थान में जाके खड़े हो गए। फिर उसके बाद मोती के अंदर तो जान आ गया। फिर दढ़ियल आदमी आया, उनकी रस्सी पकड़ लिया, कहा चलो मेरे घर। फिर उनके उनके ऊपर एक डंडा बरसाया। फिर उसके बाद तुम्हें मोती मोती तो, तो, तो मोती तब अपने फॉर्म में आ गया। तब उसे अपनी सींग दिखा के दौड़ा लिया पूरा खेत तक। फिर दौड़ाने के बाद तो वो भाग गया। फिर आया, फिर सभी गाँव वाले तालियाँ बजाने लगे। फिर झूरी उन लोगों को गले से लगा लिया। उसके बाद झूरी की पत्नी भी खुश हो गई। तो दोनों लोग खुश हो जाते हैं। इस तरह से कवि ने इस कहानी का अंत किया है, लेखक ने इस कहानी का अंत किया है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक, Subscribe एंड Share करना ना भूलें। Thank you. जय हिंद, जय भारत।